सोलह दिवसीय महालक्ष्मी का व्रत कब से शुरू हो रहा है, किस तरह से व्रत रखने हैं, पूजा कब करनी है, व्रत पूरे ना रख पाए तो क्या करना है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगी। तो जय Siya Ram, welcome back to my channel. जय माता लक्ष्मी की। आपके धन से जुड़ी सारी परेशानियां, बाकी भी जितनी भी परेशानियां वो दूर होने वाली हैं, क्योंकि माँ लक्ष्मी का व्रत शुरू होने वाला है। वैसे तो रोजाना घरों में माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है, लेकिन विशेष कृपा प्राप्ति के लिए महालक्ष्मी के व्रत को सबसे खास माना गया है। हर साल भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि से महालक्ष्मी व्रत की शुरुआत हो जाती है, जिसका समापन अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि पर हो जाता है। यानी जब से शुरुआत होती है उसके आगे सोलह दिन तक यह व्रत और इसकी पूजा की जाती है और फिर से अष्टमी आने पर इसका समापन हो जाता है। इस अवधि में माता लक्ष्मी की पूजा करने से धन, भाग्य, समृद्धि, सौंदर्य और शक्ति में वृद्धि होती है। इस दौरान महिलाएं वैवाहिक जीवन में खुशहाली के लिए उपवास करती है और खासकर आपकी जो धन से जुड़ी परेशानी है वो दूर हो जाती है। तो पंचांग के अनुसार भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष में अष्टमी तिथि की शुरुआत है वो 10 सितंबर को रात को ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट पर होगी और इसका समापन 11 सितंबर को रात ग्यारह बजकर छियालीस मिनट पर होगा। तो उदया तिथि के अनुसार 11 सितंबर को महालक्ष्मी का व्रत पहला है जो रखा जाएगा, यानी 11 सितंबर से महालक्ष्मी व्रत की शुरुआत हो जाएगी। वहीं पर इसका जो समापन है वो 24 सितंबर को अष्टमी पड़ रही है कृष्ण पक्ष की, उस दिन इस 16 दिवसीय महालक्ष्मी व्रत का समापन होगा। तो 11 से 24 सितंबर तक ये महालक्ष्मी का व्रत चलेगा। अब चलिए इसकी सामग्री जान लेते हैं। तो महालक्ष्मी व्रत की पूजा के लिए आपको चौकी, लाल कपड़ा, कलश, नारियल, कपूर, घी, दीपक, अगरबत्ती, श्रृंगार की सामग्री, भोग का सामान, फूल, पत्ते, ये सारी चीज़ें आपको एकत्रित कर लेनी चाहिए। वैसे कुछ जगह पर अलग-अलग तरीके से महालक्ष्मी व्रत की पूजा की जाती है, तो वहाँ पर आप वैसी सामग्री एकत्रित कर सकते हैं। महालक्ष्मी व्रत धन की देवी माँ लक्ष्मी को समर्पित है। ये उपवास 16 दिनों तक लगातार रखने की परंपरा है। काफ़ी जगह पर इसे गजलक्ष्मी के भी नाम से जाने जाता है। इस दौरान माँ लक्ष्मी की प्रिय वस्तुएं अर्पित करने से व्यापार में उन्नति का योग बनता है। तो ये बहुत ही आपके लिए बहुत ही फलदायी व्रत होता है जो महालक्ष्मी का व्रत होता है। अगर लेकिन बहुत से लोग हैं जितने 16 दिनों तक व्रत नहीं कर पाते हैं तो वो आगे के शुरुआत के 3 दिन और आखिरी के 3 दिन भी इस व्रत को कर सकते हैं।
जैसा कि नवरात्रि में होता है, पहला और आखिरी रखते हैं, उसी तरीके से आप पहले के तीन दिन और शुरुआत आखिरी के तीन दिन इस व्रत को कर सकते हैं। बाकी के पूरे टाइम आपको लेकिन उन नियमों का पालन जरूर करना चाहिए, क्योंकि इस व्रत को करने वाले के लिए कुछ नियम होते हैं जिनको उन्हें ज़रूर से ज़रूर मानना चाहिए। चलिए अब जान लेते हैं इसकी पूजा विधि क्या है। mhalaxmi vrat के दिन इस समय सूर्योदय में ही स्नान कर लेना चाहिए। फिर पूजा के समय सामग्रियों को एकत्रित कर लें। ये पूजा आपको 16 दिन तक लगातार सुबह और शाम विधिवत दोनों टाइम आपको करनी चाहिए। इसके बाद आप एक चौकी लगा लेंगे। उसके बाद उस पर आप माँ लक्ष्मी की मूर्ति या फिर फोटो या फिर बहुत जगह पर उनकी जो चेहरे की आकृति आती है वो आप विराजमान कर देंगे। उसके बाद आप कलश स्थापित कर लेंगे और माता का धीरे धीरे आप अपनी विधिवत पूजा शुरू कर देंगे। जैसे कि माता को चुनरी चढ़ाएंगे, चंदन, पुष्प, अक्षत, फल, भोग समेत सोलह सामग्री, धूप, दीप, ये सारी विधिवत आप पूजा कर लेंगे और सारी सामग्री जो उनकी प्रिय चीज़ें हैं आप उनको माता के पास रख देंगे या फिर उन्हें समर्पित कर देंगे। उसके बाद आप इस दौरान आप एक कलश को साफ जल को भरे और उस पर नारियल रखकर माता लक्ष्मी के भी पास रख दे और घी का दीपक जला दे। पूरी विधिवत पूजा करने के बाद आप महालक्ष्मी की स्रोत मंत्र आदि का भी जाप कर सकते हैं। उसके बाद आखिरी में आप माता लक्ष्मी की आरती करेंगे और पूजा में भी गलतियों की माफ़ी मांगे और अपनी मनोकामना माता के सामने उन्हें ज़रूर कहेंगे उनको पूरा करने के लिए। इस तरीके से आप अपनी पूजा दोनों टाइम करेंगे और इस व्रत के कुछ नियम हैं जो आपको ज़रूर पालन करने चाहिए। इस तरीके से आप दोनों टाइम पूजा विधिवत करके सोलह दिवसीय mhalaxmi vrat का पालन करेंगे। उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय सिया राम, जय माँ लक्ष्मी।